साइंस कॉलेज के मेंढकी धाकड़ गांव के समीप जंगल में साइंस कॉलेज नवीन भवन में शिफ्ट होने के विरोध में कॉलेज के छात्र छात्राओं ने भोपाल चौराहे पर सड़क पर बैठकर चक्का जाम कर दिया। इस दौरान छात्र छात्राओं ने जमकर नारेबाजी भी की।
ट्रैफिक डी एस पी किरण शर्मा और प्रभारी तहसीलदार पूनम तोमर ने मौके पर पहुंचकर विद्यार्थियों से चर्चा की और समझाइश देकर जाम खत्म करवाया। छात्र छात्राओं ने एक ज्ञापन साइंस कॉलेज शिफ्ट नहीं करने को लेकर दिया है। छात्रों के प्रदर्शन को देखते हुए बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात था। दरअसल भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन के जिला अध्यक्ष हर्ष प्रताप सिंह गौड़ के नेतृत्व में विज्ञान भवन रोको आंदोलन में स्थानीय विज्ञान भवन में बड़ी संख्या में विद्यार्थी एकत्र हुए और नारेबाजी करते हुए विशाल रैली निकालते हुए भोपाल चौराहा रोड पर बैठक कर चक्का जाम किया। प्रभारी तहसीलदार पूनम तोमर एवं ट्रैफिक डी एस पी किरण शर्मा को छात्राएं शिवानी चंदेल, वर्षा सिंह राठौर एवं निकिता राठौर ने अपनी समस्या बताई कि अगर हमारे कॉलेज का स्थानांतरण हो गया तो हमारी पढ़ाई छूट जाएगी। dewas शहर से पंद्रह किमी गांव में अगर महाविद्यालय जाता है तो हमारी सुरक्षा की जिम्मेदारी कौन लेगा। यहाँ तक कि वहाँ पर तो कोई आने जाने के संसाधन भी नहीं चलते हैं और रास्ते में काली सिंध नदी भी आती है, ना पुल बना है और ना ही सड़क बनी है। हम तो किसी भी हाल में कॉलेज नहीं छोड़ेंगे। एक तरफ तो सरकार कॉलेज चलो अभियान चलाती है और दूसरी ओर कॉलेज को जंगल में भेज रही है। हम अपना अधिकार मांगते हैं, ना किसी से भीख मांगते हैं। विद्यार्थियों की मांग को सुनने के बाद तहसीलदार ने विद्यार्थियों को आश्वासन दिया कि महाविद्यालय को कहीं पर भी स्थानांतरण नहीं किया जाएगा। आपका महाविद्यालय अभी तो तीन माह तक वहीं यथावत संचालित होगा। आपसे कोई भी आपका महाविद्यालय खाली नहीं कराएगा। जिला संयोजक विनोद राठौर पोलाय ने बताया कि अगर तीन महीने के बाद भी प्रशासन ने महाविद्यालय को खाली करने के आदेश जारी करे तो फिर से छात्र छात्राएं भोपाल चौराहा पर इससे भी बड़ा उग्र आंदोलन करेंगे।
वर्षा सिंह राठौर।
क्या किस विषय को लेकर आज ये विरोध प्रदर्शन किया था?
साइंस कॉलेज हमारा यहाँ से बारह किलोमीटर दूर कर दिया जा रहा है। इसके कारण हमने आज आंदोलन किया है कि हर लड़की अपनी सेफ्टी चाहती है और इसी कारण मतलब हमने आज ये आंदोलन किया है कि हमारा कॉलेज यहीं पर रहे, कहीं दूर ना जाए, क्योंकि लड़कियों को तीन तीन मेजी के बदलना पड़ेगी। लड़के जा सकते हैं पर लड़कियों को बहुत असुविधा होगी। अगर सरकार चाहती है कि लड़की आगे नहीं बढ़े, नहीं पढ़ना चाहती है, तो उनको ट्वेल्थ बाद ही मतलब आप बंद कर दीजिए कॉलेज। सारी लड़कियों को आप टी सी दे दीजिए अपने हाथों में, तो लड़कियां अपना चूल्हा चौका ही संभाले, लड़कियां आगे नहीं बढ़े।
हम लोग यहाँ पर धरने पर बैठे हुए हैं। मैं फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ। हमारा कॉलेज है जो यहाँ से सिटी से बारह किलोमीटर दूर जंगल में, गांव में भी नहीं है, जंगल में स्थित कर रहे हैं। और हम लोग फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं कि हमारा कॉलेज यहीं सिटी में रहे। लोग गाँव से सिटी में पढ़ने के लिए आते हैं, लेकिन ये लोग हमें सिटी से गाँव में पढ़ने के लिए पहुँचा रहे हैं। हम हमारा कॉलेज नहीं रहेंगे। dewas कलेक्टर से हमारी अपील है कि वो अपना फैसला बदल ले, हमारा कॉलेज यहीं रहेगा और जब तक वो हमारी अपील नहीं मांगते हम लोग यहाँ से नहीं उठेंगे।
विज्ञान भवन बचाओ आंदोलन किया था। हमने जनप्रतिनिधियों को पहले चेतावनी दे रखी थी कि हम हमसे आके तीस तारीख के दिन साढ़े ग्यारह बजे तक मिले, नहीं तो जाम कर देंगे। आज उसी प्रकार जनप्रतिनिधि हम विद्यार्थी से मिलने साइंस कॉलेज नहीं आए।
उसके बाद हमने जनप्रतिनिधि मिलने नहीं आया, उसके विरोध में हमने भोपाल चौराहा जाम करा था। हम विद्यार्थियों की मांग है कि हमारा साइंस कॉलेज यहीं पर संचालित हो। हमें
कौन कौन से अधिकारी आए थे फिर आपसे मिलने?
एस डी एम मैडम आए थे, उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि आपका साइंस कॉलेज वहीं यथावत रहेगा, तीन महीने संचालित होगा। उन्होंने भी तीन महीने का बोला ही अभी आचार संहिता चल रही है, जब तक आपका कॉलेज यहीं पर संचालित होगा। अगर तीन महीने बाद ऐसा कुछ हुआ, विरोध किसी ने जताया कि आपका कॉलेज खाली कराया जाएगा, तो हम फिर से सड़कों पर उतरेंगे और हाईवे जाम करेंगे।
देखिए, इनकी मांग थी कि हम यहाँ से कॉलेज हमारा जो बनाया जा रहा है दूर है, हमें दिक्कत है। उस बात पे इनसे ये बात हुई कि आप अपना आवेदन दे दें, वरिष्ठ अधिकारियों के पास इनकी मांग पहुँचा दी जाएगी और उसके बाद आप पंद्रह बीस दिन बाद जाके वरिष्ठ अधिकारियों से मिल सकते हैं, उनसे अपनी मांग के बारे में चर्चा कर सकते हैं, भविष्य के बारे में फिर आप उनसे बात कर सकते हैं।
हाँ सर, उनका ये भी कहा मांग पूरी नहीं होती तो आगे भी उग्र आंदोलन किया जाएगा, तो उसको लेकर आप लोग समझाएंगे।
देखिए, ये उनका संगठनात्मक मामला है, उससे वो नहीं है। हमारी आज जो बात हुई मैंने आपको बताया।